दोस्तो इस वीडियों आपको जनकाइ देने वालों किस पकार सोब के वाला अपने mobile phone से ही पर अधार कारट को किस पकार से remote करेंगा है इसके क्या प्रोसस होता हुए आपको इस वुडियों बताने वाला हुगا तो चैलिए वीडियो सुरू करते हैं इसके लिए सबसे पहले आपके mobile phone में कोई भी browser आपको open करने के बाद यहाँ पर दिखना ज़रा तो search bar इस पर आपको click करना है, यहाँ आपको tap करके search करना होगा myadhar, then आपको search करना है, तो जैसे यहाँ पर myadhar tap करके search किजेगा, उसके बाद आपको नीचे आना है, जब नीच आना है, यहाँ पर दिखिए, एक option आज़रा आता होगा download अधार का, तो आपको इस पर आपको click करना है, उसके बाद जो भी आपके अधार कार्ट के साथ mobile number लिंक होता है, उस पर एक OTP send किया जाता है, जैसे कि यहाँ उबर में देख सेथे OTP dispatch हो चुकार, यहाँ पर मेरे क OTP आता है, उस OTP को यहाँ पर आपको flip करना है, उसके बाद नीचे देखिए, यहाँ पनाज़र तो verify and download तो आपको verify and download पर आपको click करना है, तो जैसे verify and download पर click करते हैं, तो जो आपका अधार कार्ट होता है, उस successfully आपका एक video फार में download हो जाता है, जैसे कि देख सेथे मेरे पर इसमें यहाँ पर download हो चुका है, चलिए मैं आपको open करके भी मैं आपको दिखा देता हूँ, इसके लिए यहाँ पर देखिना जाता होगा justorm, तो यहाँ पर मैं justorm में click करता हूँ, ठीक है, तो finally आपका अधार कार्ट यहाँ पर एक PDF file में download हो चुकर, यहाँ पर open करने क पर देखिने का भी option आचुका है, लेकिन जो अधार कार्ट आपका don't हो है PDF file में उसमें एक password protect होता है, ठीक है, इसमें password होता है, जब तक यहाँ पर सही से एक password आप नहीं डालिएगा, तब तक आपका जो अधार का PDF file होगा, वो आपका open नहीं होगा, तो चलिए सबसे पहल मैं आपको समझा देता हूँ कि आपके अधार का PDF file का password का password क्या होता है, ठीक है, मैंने जो इसका password होता है, वो 8 digit को होता है, जिसमें आपका जो भी आपका नाम होता है, नाम का first four letter लिखना है, English में बड़े-बड़े अच्रों में, then जो last four digit होता है, वो जो भी आपका date of birth हो आपका year होता है, ठीक है, then आपको open पर click करना है, तो जैसे open पर click करते हैं, तो finally आपका अधार का PDF file होता है, उसके पाद जो भी आपका अधार काड है, जो आपका डौन होता है, इसे आपका डौन होता है, इसे आप अपने PDF file में save कर लिजे, या तफिर पीड़े लिजे या